नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
भाजपा सांसद रमेश बिधूड़ी का संसद में अपशब्द देने का मामला अभी थमा नहीं है और बीजेपी ने बिधूड़ी को नई जिम्मेदारी दे दी। भाजपा ने बिधूड़ी को राजस्थान के टोंक में चुनाव की जिम्मेदारी दी गई है। पार्टी सूत्रों का कहना है कि बिधूड़ी की जिम्मेदारी जिले के भाजपा चुनाव प्रभारी के जैसी होगी। बिधूड़ी को नई जिम्मेदारी दिए जाने के साथ ही एक बार फिर राजनीति गर्मा गई है। राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने इसे बिधूड़ी को नफरत फैलाने को लेकर नया इनाम देना बताया है। उधर महुआ मोइत्रा ने पीएम नरेंद्र मोदी से सवाल पूछा कि क्या यही आपके प्यार का प्रसार है? सपा के समर्थन से राज्यसभा पहुंचे कपिल सिब्बल ने कहा, रमेश बिधूड़ी ने स्पेशल सेशन के दौरान सदन में वो शब्द बोले थे जो नहीं बोले जाने चाहिए थे। अब बीजेपी ने बिधूड़ी को टोंक का इंचार्ज बना दिया। टोंक की मुस्लिम आबादी उनतीस दशमलव पच्चीस प्रतिशत है। नफरत को राजनीतिक फायदे का प्रतीक माना जाता है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब इनका बकवास है। तृणमूल सांसद महुआ मोइत्रा ने कहा, जिस व्यक्ति को कारण बताओ नोटिस दिया गया हो उसे नई जिम्मेदारी कैसे दी जा सकती है? नरेंद्र मोदी जी, अल्पसंख्यकों के लिए यही आपकी स्नेह यात्रा है, यही आपके प्यार का प्रसार है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।